हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube चैनल पर। फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने अभी तक मुझे इतना सारा प्यार दिया है। उम्मीद करती हूँ कि आपका प्यार इसी तरह से मेरे ऊपर बना रहेगा। आप हमारे वीडियो को पूरा देखा कीजिए ताकि आपको हमारी बातें समझ में आ जाए। अगर आप हमारे वीडियो को पूरा नहीं देखेंगे तो आपको हमारे ये डिज़ाइन जो है वो समझ में नहीं आएगी। तो हमारे फ्रेंड्स जो है बीच-बीच में कमेंट करके पूछते रहते हैं कि मैम ये कैसे बना है, ये कैसे बना है। तो आप हमारे वीडियो को पूरी देखा करें ताकि आपको सारी बातें समझ में आ जाए। तो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए ये कान्हा जी का hood वाली dress बना करके लाए हैं देख सिखाने के लिए। देखिए, ये दो नंबर का dress है और ये देखने में बहुत ही सुंदर लग रही है। इसको बनाना भी बहुत ही आसान है। तो चलिए हम इसको बनाना सीखते हैं। इस dress को बनाने के लिए हमने ये चौदह नंबर की क्रोशिया लिया है और ये दो कलर में ऊन लिया है। तो चलिए हम इसको बनाना शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम धागे में नॉट लगाएंगे इस तरह से। उसके बाद ग्यारह चैन बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह। ये ग्यारह चैन हमने बना लिया है। अब एक चैन स्किप करेंगे और इस तीसरे चैन में हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये dress हम दो नंबर के कान्हा जी के लिए बना रहे हैं। तो अब हमारा यहाँ पे दो चैन हो, दो डबल क्रोशिया हो गया। अब नेक्स्ट चैन में भी हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। इस तरह से हर चैन में हम एक दो दो बार डबल क्रोशिया बना करके ये राउंड कंप्लीट करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, ये राउंड कंप्लीट करके फिर आपको दिखाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये राउंड हमने कंप्लीट कर लिया है। अब फिर से हम दो चैन लेंगे।
और यहाँ पर हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर नेक्स्ट चैन में भी एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब इस वाले चैन में हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो। फिर से हम दो बार एक एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे और एक एक चैन में हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। यहाँ पे एक बना लिया, एक यहाँ पे बना लिया। अब नेक्स्ट चैन में हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इस तरह से हम पूरा राउंड कंप्लीट करेंगे। एक, दो, इस तरह से हमारा ये यहाँ तक बन गया है। अब पूरा राउंड कंप्लीट करके फिर आपको दिखाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है। फर्स्ट राउंड में हमारे पास ट्वेंटी डबल क्रोशिया थे और सेकंड राउंड में ट्वेंटी एट डबल क्रोशिया हो गए हैं। अब फिर से हम एक चैन लेंगे और यहाँ पे एक एक बार हम हाफ क्रोशिया बनाएंगे। तो एक, दो, तीन बार हमने हाफ क्रोशिया बना लिया है। नेक्स्ट चैन में हम दो बार हाफ क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, फिर से तीन बार हम एक एक बार हाफ क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन। ये तीन बार हाफ क्रोशिया हमने बना लिया है। अब फोर्थ चैन में हम दो बार हाफ क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो। इस तरह से हम पूरा राउंड कंप्लीट करेंगे। तो चलिए फ्रेंड कंप्लीट करके फिर आपको दिखाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये राउंड भी हमारा कंप्लीट हो गया है। अब यहाँ पर हम दो चैन लेंगे, इसको टर्न कर लेंगे और पांच बार हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच बार हमारा डबल क्रोशिया हो गया। अब हम एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, ये आठवें चैन में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, ये दस डबल क्रोशिया हमने बना लिया है। तो यहाँ पे हम फिर से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, आठवीं चैन में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक बाजू हमारा ये हो गया और दूसरी ये वाली हो गई। अब यहाँ से हम पांच बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, एक, दो, तीन, चार और एक यहाँ पे बना लेंगे, पांच डबल क्रोशिया हो जाएगा। ये हमारा पांच डबल क्रोशिया हो गया। अब फिर से हम दो चैन लेंगे, सॉरी एक चैन लेंगे और इसको टर्न कर लेंगे। एक एक बार हर चैन में हम हाफ क्रोशिया बनाएंगे। इस तरह से हम हर एक चैन में एक एक बार हाफ क्रोशिया बनाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, ये बना करके फिर हम आपको दिखाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये चोली हमारी बन करके तैयार हो गई है।
ये देखिए, अब हम इसका घेरा बनाएंगे। घेरा बनाने के लिए हम दो चैन लेंगे, इसको टर्न कर लेंगे और हर एक चैन में दो दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, एक, दो। इस तरह से हम पूरा राउंड कंप्लीट करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, ये राउंड कंप्लीट कर लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये राउंड हमने कंप्लीट कर लिया है। हर एक चैन में हमने दो दो बार डबल क्रोशिया बना लिया है। अब फिर से हम दो चैन लेंगे, इसको टर्न करके यहाँ पे पहले वाले चैन में हम एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक बार नेक्स्ट चैन में बनाएंगे। यहाँ पर हमने तीन बार सिंगल डबल क्रोशिया बनाया है, एक, दो, तीन। चौथी बार हम एक ही चैन में दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक, दो। फिर हम तीन बार एक एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक, दो, तीन। चौथे चैन में हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। इस तरह से हम अपना पूरा राउंड कंप्लीट करेंगे। फ्रेंड्स, बीच बीच में हम आपको बता रहे हैं कि आपको किस तरह से ये घेरा बनाना है। तो अगर आप हमारे वीडियो को स्किप करके देखेंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा, तो इसलिए आप पूरा वीडियो देखा करें। तो चलिए फ्रेंड्स, ये राउंड कंप्लीट करके फिर आपको दिखाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हम थर्ड राउंड बनाएंगे। फिर से हम दो चैन लेंगे और यहाँ पर हम चार बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। दो, एक हम इसको गिनेंगे, दूसरा ये, तीन, चार। फिफ्थ चैन में हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह से। फिर हम चार बार सिंगल डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पांचवी बार हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो इस तरह से हम अपना राउंड कंप्लीट करेंगे। चलिए ये कंप्लीट करके फिर दिखाते हैं आपको। देखिए फ्रेंड्स, ये थर्ड राउंड भी हमारा कंप्लीट हो गया है। अब इस धागे को हम यहीं पे कट कर देंगे। इस तरह से हम इसको निकाल देंगे धागे को। अब इसका हम बाजू बनाएंगे। ये धागा हम यहाँ पे जॉइंट करेंगे। सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, हाफ क्रोशिया बनाएंगे, दो चैन लेंगे। उसके बाद हर एक चैन में हम एक एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, ये आठ डबल क्रोशिया हमने बना लिया है। अब इसको हम यहाँ पे ज्वाइंट करेंगे स्लिप स्टिच से। इस साइड में लाकर ज्वाइन कर देंगे इस तरह से। फिर हम दो चैन लेंगे, एक, दो और एक एक क्रोशिया फिर से बनाएंगे, एक एक डबल क्रोशिया, दो, तीन, चार, पाँच, छः, ये सात, सात डबल क्रोशिया हो गया। अब इसको हम यहाँ पे ज्वाइन कर देंगे। अब यहाँ पे हम ये धागा कट कर देंगे। इस धागे को अंदर खींच लेंगे। इसी तरह से हम दूसरा बाजू भी बना लेते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, इसको बना के फिर आपको दिखाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये दोनों बाजू हमारा तैयार हो गया है। अब हम इसका hood बनाएंगे। तो अब इसको बनाने के लिए हमें जहाँ से ये फोल्ड हो रहा है कंधा, यहाँ से हम चैन उठाएंगे। यहाँ पर हम अपना धागा ज्वाइंट करेंगे। इस तरह से दो चैन लेंगे और यहाँ पर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे।
दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। ये नौ डबल क्रोशिया हमने बना लिया है। अब फिर से हम दो चैन लेंगे और इसको टर्न कर लेंगे। अब फिर से हर एक चैन में हम एक एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, एक यहाँ बना लेंगे, दस। इस राउंड में हमारा एक डबल क्रोशिया बढ़ गया है। अब यहाँ पे हम फिर से दो चैन लेंगे और हर एक चैन में एक एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, एक यहाँ किनारे बना लेंगे दस। ये हमारा दस डबल क्रोशिया हो जाएगा। अब हम इसको क्या करेंगे, इस तरह से हम इसको फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करने के बाद यहाँ क्रोशिया हुक डाल करके इसको इस साइड में खींच लेंगे धागे को और एक हाफ चैन बना लेंगे। फिर हम इसको यहाँ पे इस तरह से दोनों को पकड़ के जॉइंट कर लेंगे, सिलाई कर देंगे। इस तरह से। अब इस धागे को हम यहीं पे कट कर देंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी hood बन के तैयार हो गई है। इस धागे को हम यहीं पे दबा देंगे। अब हम इसका फ्रिल बनाएंगे। तो चलिए इसको फ्रिल को बनाते हैं। फ्रिल बनाने के लिए हम इस साइड से धागा ज्वाइंट करेंगे। यहाँ पे हाफ क्रोशिया बनाएंगे दो, उसके बाद एक ही चैन में हम तीन बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन। तीन डबल क्रोशिया हो गए। उसके बाद एक, दो, तीन, तीसरे में हम इसको इस तरह से ज्वाइन कर देंगे। फिर से एक चैन ले लेंगे और यहीं पर तीन बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन, फिर एक, दो, तीसरे चैन में इस तरह से ज्वाइन कर देंगे। फिर से एक चैन लेंगे और यहीं पर हम तीन बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन, फिर एक, दो, तीन, यहाँ पे हम इसको ज्वाइन कर देंगे। तो इस तरह से हम पूरा फ्रिल बना करके तैयार कर लेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, बना के फिर आपको दिखाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये राउंड हमने कंप्लीट कर लिया है। अब इस तरह का ही फ्रिल हम इस साइड में भी बनाएंगे। यहाँ पर हमने दो चैन बनाया है और यहाँ पर हम हाफ क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन, तीन हाफ क्रोशिया बनाने के बाद यहाँ पर हम ज्वाइन कर देंगे। फिर से हम यहाँ पे तीन बार हाफ क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन, फिर यहाँ पे ज्वाइन कर देंगे स्लिप स्टिच से। फिर से हम दो बार हाफ क्रोशिया बनाएंगे, तीन बार, एक, दो, तीन, इसको यहाँ पे ज्वाइन कर देंगे इस तरह से। इस तरह से हम पूरा राउंड कंप्लीट करेंगे। तो चलिए करके फिर आपको दिखाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये फ्रिल हमने बना लिया है और ये हमारी dress बन करके कंप्लीट हो गई है।
अब इसमें हम ये मोतियाँ लगा देंगे और ये धागा डाल देंगे। तो चलिए हम इसको धागे को बनाना आपको सिखाते हैं कैसे बनाएंगे इसको। इस धागे को बनाने के लिए हम दोनों उनका इस्तेमाल करेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पे नॉट लगा लेंगे। इस तरह से। उसके बाद हम इस तरह से चैन बना लेंगे। जितना लंबा हमें धा, धा, डोरी डालनी है उतना लंबा हम चैन बना लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये डोरी हमने बना लिया है। अब हम ये इसका फूल बनाना सीखेंगे। तो उसके लिए हमने दो चैन छोड़ करके तीसरे चैन में डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः डबल क्रोशिया बना लिया हमने। अब इसको हम यहाँ पे ज्वाइंट कर देंगे। इस तरह से हम ज्वाइंट कर देंगे और धागे को कट कर देंगे। तो इस तरह से हमारा ये फूल बन करके तैयार हो गया। इसी तरह का फूल हम इस साइड में भी बना लेंगे। तो चलिए बना के फिर आपको दिखाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये dress हमारा बन के तैयार हो गया है। इसको सजाने के लिए हमने यहाँ पे मोती लगा दिया है और यहाँ पे हमने गोल्डन कलर का पर्ल लगाया हुआ है। तो आपको ये हमारा वीडियो कैसा लगा, आप हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा हमारे वीडियो को subscribe कीजिए और प्लीज़ हमारे वीडियो को पूरा देखिए, देखा कीजिए। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर अगले वीडियो।